Welcome to my channel Nid's Kitchen. आज हम बनाएँगे होममेड देसी घी। यहाँ पे मेरे पास एक भगोना स्टोर्ड क्रीम है। इसको अब एक बड़े भगोने में ट्रांसफ़र कर लेना है हमें और एक मधानी की हेल्प से हमें इसे फेंटना होगा। अच्छे से हमें इसे फेंटना है। लगातार चलाना पड़ता है मधानी को, लेकिन इस मेथड की वजह से आप बहुत सारी वैरायटी निकाल सकते हो इस क्रीम से और मैक्सिमम अमाउंट ऑफ देसी घी निकलेगा हमारा। थोड़ा पुराना तरीका है, लेकिन कहा जाता है ओल्ड इज़ गोल्ड. देखिए, लगातार चलाने से तकरीबन 15 से 20 मिनट तक आपको इसे लगातार फेंटना होगा। आप देख सकते हैं मलाई कैसे ही एक सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो गई है। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। अब जैसे ही पानी ऐड करेंगे इसे बस एक दो बार हमें मिक्स करना है और आपका मक्खन निकलना तैयार हो जाएगा। ये सबसे पहली चीज़ है हमारी क्रीम से। चार वैरायटी निकलेंगी। सबसे पहला है मक्खन, देख सकते हैं आप, होममेड फ्रेश मक्खन। बहुत हेल्दी होता है, ना इसमें फ़ैट होता है ना कुछ। और आप देखेंगे कितना सारा मक्खन निकल जाएगा इसमें। ये देखिए, प्योर वाइट मक्खन है हमारा। अगर इसको आप स्टोर करेंगे तो एक हफ्ते तक आप फ्रिज में इसे स्टोर कर सकते हैं। पहली वैरायटी हो गई मक्खन। दूसरी वैरायटी है हमारा बटर मिल्क, यानी कि छाछ। इसको आप नमक, काली मिर्च डाल के भी यूज़ कर सकते हैं या फिर इसमें हल्की सी दही डाल के आप कढ़ी भी बना सकते हैं। मक्खन की आप क्वांटिटी देख सकते हैं।
अब हम इस मक्खन को दोबारा उसी भगोने में ट्रांसफ़र कर देंगे। जितना आपको निकालना है स्टोर करने के हिसाब से उतना आप निकाल लें। अब हमें गैस पे इस भगोने को रखना है और धीरी आंच पे इस मक्खन को मेल्ट होने हमें देना है। दो वैरायटी निकल गई, पहली बटर, दूसरी बटर मिल्क। अब जैसे जैसे ये मक्खन मेल्ट होता जाएगा, ये घी में कन्वर्ट होता जाएगा। लगातार इसे एक स्पैटुला की मदद से हिलाते रहें, नहीं तो ये नीचे चिपक जाएगा। तकरीबन आधा घंटा लग जाता है हमारा घी निकलने में। आप देख सकते हैं घी अच्छे, बस मक्खन अच्छे से हमारा मेल्ट हो चुका है। अब घी बनने का प्रोसेस हमारा शुरू हो चुका है। जैसे जैसे घी निकलता जाएगा, नीचे नीचे इसके खोया भी हमें मिलता जाएगा। तो यानी कि चार वैरायटी हमारी स्टोर्ड क्रीम से तैयार हो गई। पहला मक्खन, दूसरा बटर मिल्क, तीसरा देसी घी और चौथा खोया। घी निकलना शुरू हो चुका है हमारा। अब बस गैस बंद कर देंगे। जो ब्राउन ब्राउन पोर्शन आप देख रहे हैं, that is your homemade fresh khoya, जिसको आप सब्जी में या फिर किसी मिठाई में बनाने में इस्तेमाल कर सकते हैं। जब हम इसको ड्रेन ऑफ करेंगे तब आपको खोया अलग नज़र आएगा और देसी घी अलग। खोए का कलर आप देखें कितना प्यारा कलर आया है। अब बस ठंडा होने पे हमें इसे ड्रेन ऑफ करना है। एक स्ट्रेनर की मदद से ड्रेन ऑफ कर लें। घी की आप क्वांटिटी देखिएगा अभी। बस ये खोए का कलर देखिए, होममेड फ्रेश खोया है आपका। देसी घी बिल्कुल फ्रेश। ठंडा होने पे छाने, ऑल्दो थोड़ा घी जम जाएगा लेकिन ठीक रहता है, गर्मा गर्म में थोड़ी दिक्कत हो सकती है। चार variety with one bowl of cream try करें।